शकील साहब को वेलकम करते हैं। शकील साहब, आप क्या कहेंगे, आपका क्या एनालिसिस है, ख़ासकर जब आज के दिन थोड़ा सा एक्साइटमेंट के बाद मार्केट में थोड़ा सा एक you know demoralisation भी देखी गई। You know जब आप कहते हैं ना कोई एक्साइटमेंट हो और उसके बाद वो पूरी ना हो तो थोड़ा सा एक आ ही जाता है मार्केट में, तो ये उसका रिएक्शन था। सो थाउजेंड पॉइंट्स हम नॉर्मली समझते हैं ब्लड बाथ, बट इट्स लाइक अगर आज मंडे के दिन देखा जाए तो इट्स नॉट लाइक कि आप ये ब्लड बाथ है, it's it's a reaction of the market के ये थोड़ा सा एक एक्शन का रिएक्शन है। और क्या समझते हैं आप इसमें?
जी, thank you very much Natasha. Actually हमारे यहाँ एक फिनोमेना है, उसे कहते हैं buy on rumours sell on facts. जब हम किसी न्यूज़ की इंतज़ार में बैठे होते हैं और जब वो न्यूज़ आ जाती है तो उसके बाद वो बबल जो है वो फिज़ल हो जाता है और उसके बाद जो है ना वो ख़त्म हो जाता है।
हम्म बस्ट हो जाता है।
तो मार्केट के अंदर एक्सपेक्टेशन इस दफ़ा काफ़ी अरसे के बाद ये थी कि शायद 100 बेसिस पॉइंट या 50 बेसिस पॉइंट कट होगा, लेकिन गुज़िश्ता सात आठ monetary policy से हम देख रहे हैं, सात monetary policy से if I am not wrong interest rate cut नहीं हो रहा है।
हम्म या सिंस अगस्त, हाँ,
22 परसेंट के ऊपर हाई पर अपने interest rate है और लोगों को एक्सपेक्टेशन गुज़िश्ता तीन monetary policy से ये थी कि रेट कट होगा, रेट कट होगा, रेट कट होगा, लेकिन इस दफ़ा भी प्रीएम्प्ट कर रहे थे हम।
इस बार कुछ ना कुछ होगा, हाँ। लेकिन लेकिन शकील साहब, शकील साहब मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा एक you know pause करूंगी। मैं ये बताना चाह रही हूँ कि एक तरफ हमारा जब अगस्त में 22 परसेंट किया गया था पॉलिसी रेट, तो उस वक्त इन्फ्लेशन के नंबर 38 परसेंट थे। अब 20 21 परसेंट इन्फ्लेशन के नंबर थे, उसके बावजूद पॉलिसी कट की एक उम्मीद थी, वो नहीं हुआ, तो फिर एक्साइटमेंट तो खत्म होगी ना।
हाँ देखिए, उसमें हम एक रियल interest rate कैलकुलेट करते हैं जब, तो उसमें हमें नज़र आता है कि इंटरेस्ट इन्फ्लेशन नंबर जो है ना वो पिछले महीने में कम हुए हैं, लेकिन स्टिल जो अभी फिगर्स आ रही हैं वो 27 परसेंट इन्फ्लेशन की फिगर्स आ रही हैं।
हम्म
और अभी रिसेंट पास्ट के अंदर ही आपको पता है कि सिटी बैंक ने भी एक रिपोर्ट दी थी कि जिसमें उन्होंने एक्सपेक्ट किया है कि मई या जून में रेट कट एक्सपेक्टेड है पाकिस्तान के अंदर।
हम्म
वी आर एक्सपेक्टिंग कि interest rate कट होगा और कम पाँच फीसद तक बतदरीज इसमें कमी होनी है, क्योंकि इस interest rate के ऊपर बिजनेस करना मुमकिन नहीं है। कैसे आप मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाएंगे, किस तरह से आप कंपनीज एक्सपेंशन करेंगी, किस तरह से बिजनेसमैन जो है ना वो बैंकिंग कर सकेगा, इस रेट के ऊपर मुमकिन नहीं है। लामहाला इसको नीचे आना है, लेकिन कब आना है अब ये बिल्कुल करीब आ गया है। ऐसा लगता है कि अब ये एक आध monetary policy की बात है, इसके बाद हम बतदरीज इसमें कमी देखेंगे।
हम्म
लेकिन market, as far as market is concern, market में ये हाइप interest rate कट की पिछले हफ्ते से है। इस वजह से interest rate कट की वजह की खबर पर या रूमर पर बाजार तकरीबन ढाई तीन हज़ार पॉइंट बढ़ी है पिछले वीक्स के अंदर।
हम्म
और इसमें रेट कट एक फैक्टर था, फॉरेन इनफ्लोज एक फैक्टर था, पाकिस्तान के अंदर foreign investments, S I F C, I M F से 1.1 बिलियन डॉलर की एस बी ए की जो रिसेंट पेमेंट आनी है वो, और सेकेंडली एक तवील मुद्दती प्रोग्राम में पाकिस्तान जा रहा है IMF के साथ, जिसमें औरंगज़ेब साहब ने वाशिंगटन के अंदर उन्होंने प्रपोज किया है और वो शायद आठ अरब डॉलर का है।
एक फैक्टर था, राइट। ट्रांस हम्म
तो ये एक साइंस तो सारी अच्छी है, बाज़ार में या स्टॉक मार्केट जो है वो बुल रन सस्टेन करेगा, तेज़ी होगी।
हम्म
और जैसा अमीन साहब ने बिल्कुल सही कहा कि मार्केट करेक्टिव मेजर्स लेती है और मार्केट के अंदर ये हेल्दी साइन होती है कि मार्केट थोड़ा सा ब्रीदिंग रूम ले और फिर उसके बाद नए जज्बे से मार्केट फिर ऊपर जा सकती है और उन लोगों को मौका मिलता है जो इस रैली में रह गए वो नीचे बार्गेन हंटिंग कर सकते हैं, वो अच्छी वैल्यू बाइंग कर सकते हैं। मैं आपको एक बात बता दूं, मार्केट का इंडेक्स 73,000 के ऊपर चला गया, मार्केट 100,000 के ऊपर भी चली जाएगी, बट हमें शेयर प्राइस की वैल्यूएशन देखनी चाहिए जो कि आज भी डर्ट चीप लेवल के ऊपर है।
Right, true. हम्म।
4.6 के ऊपर पी पर आज भी मार्केट हमारी चल रही है। आप अच्छे शेयर्स कैलकुलेट कर लें, 5 पी से नीचे आपको मिलेंगे। आप वहां पर इस लेवल के ऊपर भी अगर कोई एक्यूमुलेट करेगा तो in the medium to long term वो पैसे बनाएगा बाजार।